गुलमर्ग हिल स्टेशन भारत के कश्मीर के बारामुला जिले में स्थी थे गुलमर्ग को देखकर हर परेटक इसे धर्ती का स्वर्ग कहता है गोर्तलपी की जो भी परेटक कश्मीर आते हैं वे सभी गुलमर्ग की गंडोला राइट को जरूर इंजॉय करते हैं तदा या कश्मीर टूरिजम का सबसे बड़ा कर्शन है गुलमर्ग की गंडोला राइड दुनिया की दूसरी सबसे लंबी और दूसरी सबसे उची केबल कार राइड है गुलमर्ग की गंडोला राइड की जानकारी इस वीडियो में विस्तार से दी गई है परन्तु उससे प अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्री नगर के से पहुंचे यह आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्री नगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुंचे जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्री नगर डलजील खुपसरत गारडन और हाउसबोट के लिए प्रसिद्दे श्री नगर में इस्तिर डलजील चारो ओर से मुगल गारडन से गिरी है और इसमें हाउसबोट इस्तिते तता शिकारे चलते हैं गोरतलब है कि श्रीनगर सडक मार के जरिये पूरे देश से जुड़ा हुआ है। तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है। इसी प्रकार जम्मू से श्रीनगर दोसोचाट किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रूपए है। बस दोरा जम्मू से श्रीनगर पहुँचने में लगबग 7.5-8 गंटे का समय लगता है। सडक मार्ग से श्रीनगर जाने म हाला कि समय ज़्यादा लगता है। लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है। ऐसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुत्फ आप हवायातर में नहीं उठा पाएंगे। आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते है परन्तु जम्मू से श्रिनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रिनगर तक रेल सेवा नहीं है। श्रिनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोट तक पहुंच सकते हैं। आटो के लगबग हर बड़े शेहर से उडान सिवा उपलब दे। एरोपलेन के जरिये दिल्ली से नौन स्टा फ्लाइट से श्रिनगर पहुंचने में करीब देड़ घंटा लगता है। यदि आप दो से तीन महिने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं तो दिल्ली से नौन स्टा फ्लाइट का किराया केबल पचीस सो से तीन हजार उपए पड़ता है। यदि आप वन या टू स्टा फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा। एरोपलेन से जाने में आपका बहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती है। यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रीनगर जाईए। एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया, आदी, एरलाइंस, दिल्ली से श्रीनगर के लिए प्रती दिन कई टेक्सी का किराया 700-800 रुप है। आप यहां किराया कम करने के लिए बारगन नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपॉली है। प्रती वालों के लिए बारगन नहीं कर सकते के लिए बारगन नहीं कर सकते हैं। केवल ब्रिक्फास्ट का ही पेकेज ले क्योंकि हाउस बोट का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है। डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तच्छा नॉन वेज रिस्टोडेंट है। आप हाउस बोट की बजाए वहाँ लंच या डिनर करें। हाउस बोट पर चेक इन करने के बाद आप हाउस बोट पर चाय अत्वा कॉफी के साथ डल जिल को निहार सकते हैं। शाम को आप डल लेक में शिकारा रायड का आनन ले सकते हैं। पूरे जीवन पर याद रही की। आप हाउस बोट से श्रिनगर की खुबसूरती निहारें उसके बाद आप हाउस बोट में रेस्ट करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मीर में पहला दिन समाप्त होता है। तता टेक्सी का किराया पच्ची सो रुपए है। टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवन्तिपूर रुइन्स दिखाता हुआ ले जाएगा। अवन्तिपूर रुइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवन्ति वर्मन द्वारा निर्मीत भगवान विश्नु का मंदिर है। हलागि यह मंदिर टूट फूट गया है परनतु फिर भी देखने लायक है। तो आप महां जाएं। यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं। इसके बाद आप पेमेंड देकर टेक्सी वाले को छोड़ दें। तता होटल में चेक इन करें। शाम की चाई या कफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते होएं पीए। यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं। इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं। तता रात में आराम करें। इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समापत होता है। तीसरे दिन सुभर पहलगाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, बेतवावेली तथा अरुवेली लिए टेक्सी बुक कर सकते हैं। इन तीनों स्पोर्ट को घुमाने का टेक्सी का किराया 1500 रुपए से 800 रुपए के बीच है। पहलगाओं से चंदनवारी केवल 15 किलमेटर दूर है। चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड, जूंते पेड़ और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं। यदि आप यहाँ अप्रेल से अक्टूबर के महीने में आते हैं, तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं। आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें। इसके बाद आप बेताब वेली जाएं। और बेहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से गिरी हुई है। चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें। बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाएगा। आरू वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले। इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है। यहां आप हर्स राइडिंग, ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं। इस वेली में आकर आपको स्वीट्जर लेंड जैसा अनुबव होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा। आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं। आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी। आरू वेली के बाद आप पहलगाओं घूमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें। चोथे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकले हैं। आप जाएं तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं। या आप गुलमर्ग के लिए आउनलाइन होटल बुक की हैं तो वह आपको बहुत सथी पड़ेगी। परंतुग गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं थो होटल वाले बहुत ज्यादा रिड़ बताए जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको पंदरा सो रुपए में रूम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकरती के गोद में चाई नाश्ते का अनन ले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेधली गुलमर्ग घुमाए रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्थात पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं आप पोनी अर्थात घोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात स्टार्टिंग पाइंट तक भी जा सकते हैं आप गंडोला स्टार्टिंग पाइंट तक अपनी होटल से पेदल भी जा सकते हैं यहां केवल 20 मीनट में पेदल पहुंचा जा सकता है आप अपने बच्चों को घोड़ा पर बिठा सकते हैं यहां पर आपको टेक्सी करने की कत़ जरूरत नहीं है गंडोल राइड के दो फेज होते हैं पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपए है सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवाथ तक का होता है इसके किराया 950 रुपए होता है यहां किराया आने तथा जाने दोनों और का मिला कर होता है यहां कुल 100 केबल कार है एक केबल कार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकेंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगभग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज वन या फेज टू पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉई किया जा सकता है अब परेटों के मन में यह सवाल उठता है कि फेज वन पर जाएं या फेज टू पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर काते हैं तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज टू पर ही बर्फ मिलती है तथा महिन पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज वन पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज वन तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती हैं, फेज टू पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा ठक जाएंगे एक महतमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश भर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवाथ में अन्य जगह पर बर्फ पहाड़ों पर रहती है जहां जाना संभव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं चटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है इन होटल बुक कर रखिये तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा श्रिनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रिनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य देखने जाईएगा यहां गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि ट्यूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्री नगर में चश्मेशाही, निशानदबाग तता शालिमार बाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही सम्मिलित रुप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जील के किनारे ही स्थित हैं इसके बाद आप श्री नगर में डल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकरा चाय टेमपल देखने जाएं लोटते समय आप श्री नगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्तगित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटेकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थाथ साथवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुँचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबा 8 बजे तक निकल जाएं टाकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगे कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें सोनमर्ग में घूमने के लिए 5-6 गंडे का समय काफी होता है आप सोनमर्ग से वापस शिनगर के लिए शाम को चार बजे निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले शिनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रीनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप जादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सुनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप शृनगर में अपनी होटल में खाएं अथवा आप डल लेक के किनारे स्थित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्न श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का होटल तता हाउसबोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सींग तो था एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम चार से भाग देते हैं तो प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिविक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दवाईएगा